हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर naveen ailawadi आज आपके सामने एक न्यू वीडियो लेकर के आया हूँ Sleep Apnea के ऊपर, क्योंकि sleep apnea in last 50 years इतना कॉमन प्रॉब्लम बन गया है कि इसने मोर्टेलिटी, मॉर्बिडिटी, लाइफस्टाइल डिसऑर्डर्स सब बढ़ा दिए हैं। तो बहुत जानना ज़रूरी हो गया है Sleep Apnea के बारे में। तो आज हम जानेंगे Sleep Apnea क्यों होता है और इसको कैसे ट्रीट करते हैं और ये कितने प्रकार का होता है। शुरू करते हैं आज का ये वीडियो Sleep Apnea के ऊपर। फ्रेंड्स, Sleep Apnea मेनली दो टाइप का होता है। एक सेंट्रल Sleep Apnea होता है जो ब्रेन से होता है, जो ब्रेन से हमारी इंपल्स जाती है रेस्पिरेशन की, तो वो इंपल्स नहीं जा पाती है, तो हम इंस्पायर नहीं कर पाते हैं, सांस नहीं ले पाते हैं जब हम सो रहे होते हैं और सांस हमारा रुक जाता है कुछ समय के लिए, तो हम उसको बोलते हैं सेंट्रल Sleep Apnea. दूसरा होता है obstructive sleep apnea. Obstructive sleep apnea होता है कि जैसे हमारी सांस की नली है, सांस की नली में कुछ ऑब्स्ट्रक्शन हो रहा है, रुकावट हो रही है, तो हम उसको बोलते हैं ऑब्स्ट्रक्टिव Sleep Apnea. ठीक है, तो Sleep Apnea होता है अगर 10 या 10 से ज़्यादा सेकंड तक आपका सांस रुकता है तो हम उसको Sleep Apnea बोलते हैं। तो ये Sleep Apnea होता क्यों है? तो Sleep Apnea जनरली मोटे लोगों में होता है, जो ओबीज होते हैं या जिनकी नेक जो है शॉर्ट होती है और जिनका नेक पे फैट ज़्यादा ज़्यादा होता है, या जिनकी मैंडिबल जो जबड़ा होता है वो छोटा होता है, ठीक है, या जिनकी साइनस का प्रॉब्लम होता है, नाक में पॉलिप होते हैं, नाक के अंदर कुछ रुकावट होती है, तो जो सांस हमारा नाक से लेकर लंग्स तक जाता है उसके बीच में कोई भी रुकावट होती है तो वो ऑब्स्ट्रक्टिव Sleep Apnea यानी कि सांस का फंसना या अटकना वो हो जाता है, जिसकी वजह से पेशेंट को क्या हो सकता है, डे टाइम सोमनोलेंस हो सकती है, नींद ज़्यादा आ सकती है, मॉर्निंग ड्रंकनेस हो सकती है, उसको सुबह उठने के बाद लगेगा कि नींद पूरी नहीं हुई, ठीक है, हेडेक हो सकता है, चक्कर आ सकते हैं, ठीक है, इम्पेयर्ड कॉग्निशन या मेमोरी लॉस हो सकता है, हायर मेंटल फंक्शन उसके वीक हो सकते हैं, ठीक है, उसका जो रिएक्शन टाइम है वो बढ़ सकता है। और अगर ये प्रॉब्लम ज़्यादा सीवियर हो जाए या जिसका ट्रीटमेंट नहीं करा जाए तो इसमें डायबिटीज़, हाइपरटेंशन, हार्ट का प्रॉब्लम, ठीक है, ये सारी लाइफ स्टाइल डिसऑर्डर्स भी बाद में होने लगती है, ठीक है। तो इसका ट्रीटमेंट कैसे करते हैं, ठीक है, तो ट्रीटमेंट से पहले हम जान लेते हैं एएचआई क्या होता है, ठीक है, क्योंकि एएचआई के माध्यम से हम इसको नापते हैं, ठीक है। एएचआई होता है एपनिया हाइपोपनिया इंडेक्स, ठीक है, जो हमें पता चलता है स्लीप स्टडी के माध्यम से। तो ये सारे अगर लक्षण हैं और हमको डाउट है कि पेशेंट को बहुत तेज खराटे भी रात को आ रहे हैं, स्नोरिंग हो रही है, खराटों में सांस अटक रहा है, ठीक है, या ऑक्सीजन की कमी हो रही है रात को, तो उसको हम नापते हैं एएचआई के माध्यम से, जो कि स्लीप स्टडी से हमें पता चलता है। एएचआई होता है हाइपोपनिया एपनिया हाइपोपनिया इंडेक्स, या जिसको हम आरडीआई या रेस्पिरेटरी डिस्टर्बेंस इंडेक्स के नाम से भी जानते हैं। इसका मतलब होता है कि एक घंटे में आपको एपनिया और हाइपोपनिया के कितने एपिसोड आए, यानी कि कितनी बार आपका सांस रुका एपनिया, या हाइपोपनिया कितनी बार आपका सांस कम हुआ 10 सेकंड से ज़्यादा, उनको हम जोड़ देते हैं और वो एक घंटे का वैल्यू आ जाता है। अगर एक घंटे में वैल्यू यानी कि ए एच I पाँच से कम है तो ये नॉर्मल होता है, पाँच से पंद्रह यानी कि माइल्ड डिजीज़ है आपको ऑब्स्ट्रक्टिव Sleep Apnea की, पंद्रह से तीस मॉडरेट है, मीडियम है, और तीस या उससे ज़्यादा है तो ये सीवियर डिजीज़ है आपको Sleep Apnea की। ये एच I के माध्यम से आपको पता चलता है, ठीक है। एपनिया तो होता है कि सांस का रुकना, जो पूरी तरह सांस रुक जाता है दस सेकंड या उससे ज़्यादा, उसको बोलते हैं एपनिया। और हाइपोपनिया बोलते हैं या तो फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा सांस आपका कम हो जाए, यानी कि जो सांस यहाँ से जाता है तो स्लीप स्टडी में हम चेक करते हैं नेजल प्रॉन्ग से कि कितना सांस आ रहा है, फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा कम हो जाए या फिफ्टी परसेंट से कम कम हो दस सेकंड तक, और साथ में चार या उससे ज़्यादा, फोर परसेंट या उससे ज़्यादा आपका ऑक्सीजन सेचुरेशन भी कम हो। क्योंकि जब हम स्लीप स्टडी करते हैं तो बहुत सारी लीड लगती है, चेस्ट लीड लगती है, एब्डोमिनल लीड लगती है, लेग्स पे लीड लगती है, ठीक है, ईसीजी लगता है, ठीक है, ईएमजी लगता है, ईईजी लगती है ब्रेन में लीड्स, आपका ऑक्सीजन सेचुरेशन मॉनिटर होता है, ठीक है, तो ये सारी लीड्स लगती हैं तो रात में पता चल जाता है। तो जब ये ऑब्स्ट्रक्शन का एपिसोड होता है, ठीक है, तो हमारी जो चेस्ट की मसल्स होती हैं और एब्डोमिनल मसल्स होती हैं वो ब्लिंक करती हैं, ठीक है, फड़फड़ाती हैं। तो ऐसा आप मान सकते हैं कि ऑक्सीजन पूरी नहीं जाती तो फड़फड़ाती है, ठीक है। तो उसकी जो मूवमेंट होती है, चेस्ट मसल की मूवमेंट, एब्डोमिनल मसल की मूवमेंट, वो रिकॉर्ड हो जाती है मशीन में, तो पता चल जाता है कि हाँ, कि इसी टाइम पे एपनिया का एपिसोड हुआ, चेस्ट की और एब्डोमेन की मसल की मूवमेंट भी उसी टाइम बढ़ गई और ऑक्सीजन भी उसी टाइम कम हो गई, तो ये क्लियर हो जाता है कि हाँ, ये एपनिया का ही एपिसोड था, ठीक है। अब इसका ट्रीटमेंट कैसे करते हैं ऑब्स्ट्रक्टिव Sleep Apnea, तो हमारे पास ये एक मशीन है सीपैप की, ठीक है, ये Oxymed कंपनी नाम आ, इसकी मशीन है Oxymed, ठीक है, इसको हम स्लीप इजी भी बोलते हैं। ये मैं अपने पेशेंट्स पे आ, मशीन यूज़ करता हूँ। इसका जो रिस्पॉन्स है ये बहुत अच्छा है क्योंकि ये एक एडवांस एल्गोरिदम पे काम करती है, ठीक है। ये ऑटो ऑन ऑफ भी इसमें होता है और इसमें एक ह्यूमिडिफायर भी है, क्योंकि इसका जो मेन डिसएडवांटेज होता है मशीन का वो ये होता है कि ये ड्राइनेस करती है, क्योंकि ये हवा जब इसमें जाती है अंदर, ठीक है, हवा जब इसमें जाती है तो क्या होता है कि नेजल ड्राइनेस होती है, क्योंकि जब ये प्रेशर से हवा जाती है तो ये क्या करती है, ये जैसे अभी स्टार्ट हो गई है, ठीक है, तो जब प्रेशर से हवा जाती है तो ये हमारे जो रेस्पिरेटरी पैसेज है उसको खुला रखती है, ओपन रखती है, ठीक है, और एपनिया नहीं होने देती। तो पेशेंट को बहुत कंफर्टेबल फील होता है, उसकी क्वालिटी ऑफ लाइफ बढ़ जाती है, उसके जो सिम्टम होते हैं रिजॉल्व होने लगते हैं। लेकिन इसका साइड इफेक्ट होता है कि ये ड्राइनेस करती है, ठीक है, तो ये ड्राइनेस ना करे इसलिए ये ह्यूमिडिफायर होता है, ठीक है। इसमें 360 डिग्री रोटेशन भी है इसमें, क्योंकि ये जो हवा आ रही है इसमें से ये ह्यूमिडिफायर के अंदर से होके आ रही है ताकि ये ड्राइनेस ना करे, ठीक है। तो ये मशीन है Oxymed कंपनी की, जिसको हम स्लीप इजी भी बोलते हैं, जो कि एक एडवांस्ड एल्गोरिदम पे काम करती है। ये मैं अपने पेशेंट्स पे यूज़ करता हूँ और इसके बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं। तो ये सीपैप की मशीन इसमें दी जाती है। इसके अलावा बहुत सारी वेट रिडक्शन टेक्निक्स हैं, कुछ कभी कभी सर्जरीज भी करी जाती हैं पेशेंट की, या नेज़ल म्यूकोसा कंजेस्टेड है या उसमें पॉलिप है उसका ट्रीटमेंट किया जाता है। तो जहाँ पे जिस लेवल पे भी ऑब्स्ट्रक्शन हो रहा है उसको खोला जाता है, कई बार सर्जरी के माध्यम से भी। तो ये सारा हमें स्लीप स्टडी में पता चल जाता है और ये भी पता चल जाता है कि इस मशीन का प्रेशर कितना रखना है, ठीक है, क्योंकि कुछ मशीन होती है जो पहले आती थी फिक्स्ड प्रेशर मशीन, जिसमें हम एक फिक्स प्रेशर पे ही प्रेशर डिलीवर करते हैं, ठीक है। दूसरी आती है AutoCPAP, जिसमें ये जो प्रेशर है ये मशीन अपने आप डिटेक्ट कर लेती है। तो ये इंटेलिजेंट मशीन्स होती हैं, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी होती है, तो ये अपने आप डिटेक्ट कर लेती है कितने प्रेशर से हवा फेंकनी है और हमारे एयरवे को खुला रखना है, ठीक है। तो AutoCPAP आजकल बहुत अच्छा माना गया है इसके ट्रीटमेंट में, ऑब्स्ट्रक्टिव Sleep Apnea के ट्रीटमेंट में, ठीक है। तो I hope friends sleep apnea के ऊपर आज ये वीडियो मैंने डिटेल में आपको बताई है सारी चीज़ें कि ये क्यों होता है, ये अच्छाई क्या होता है, इसका क्या ट्रीटमेंट है, क्या क्या सिम्टम होते हैं इस बीमारी के और इसके ट्रीटमेंट में सीपैप का क्या रोल है। तो आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। Thank you, धन्यवाद।